श्वामी विवेका नन्जी का नाम बच्पन में नेरिन डिनास दित्त था जन्म उनका 12 जन्वरी 1860 में हुआ था 12 जन्वरी को युवद अवश के रूप में स्वामी विवेका नन्जी का जन्म दिवस मनाया जाता है जो जन्म का इस्थान है वो गुलकाता बस्सिम बंगाल राज्य में हुआ था श्वामी विवेका नन्जी के पीता का नाम विश्वना थिदत मांता जी का नाम बुनिश्वरी देवी और उनकी मुख्य रचनाय जो है योग, राज, योग, ज्ञान, योग थी उन्होंने बहुत सारे सुसाइटी के स्थाफना की थी उनकी सुसाइटी का नाम विदान सुसाइटी निवार के अमेरिका में स्थाफना हुई थी रामकृष्ण मीशन की स्थाफना थार संतावन में कौलकाता में हुई थी रामक्रिश्न मठ की इस्थाफना भी कॉलकाता में 1889 में के थे उनकी मृत्त जो है 1909 में हुई थी समाचिक विचार सिक्षा संबंधी भी सिक्षा के संबंधी के बारे में ऐसे विचार रखते थे कि सिक्षा से जो इस्टुडेंट हैं जो विद्यार्थी हैं उनके जीवन में स्वालंब बने और अपनी आर्थिक इस्थिति को मजबूत करें और खुद के उपर आत्मे विश्वास उनको उनक बावर हैसा हूं को सिख्षत दे जाने चाहिए इसस्त्री के बारे में इनके समाजी पिचार थे हुए इस्तृयों की उनका कहना था जहां इस्तृयों का स्रम नहीं मिलüneं वह देश तरक्यिक की सुक्ता है जो स्रम करते हैं श्रमिक के बारों में वारे में उन्होंने अपने समाजी कि विचार रखे क्रांति का शिध्धान्त रखते थे युवाओं का योगदान बहुत होना चाहिए राज नहीं तेक विचार में सक्ति धर्में विचार रखते थे दार्शनिक विचार उन्होंने दार्शनिक विचार में भी बहुत सारे दार्शनिक विचार दिये हैं जैसे विदान्त मोर्त पूजन का शमर्थक का बंतलब था उनको मूर्थी पूजन के वेश्च शमर्थक थे और उनका कहना था कि मूर्थी का पूजा करने से हमें ध्यान को केंड़ित करने में मदद मिलती है सबसे पहले ध्यान केंड़ित ही आता है मूर्थी पूजन में फिर दरिद्र नरायड उन की मदद करने चाहिए जो गरीब है निर्धर है उनकी मदद करने चाहिए ऐसे हम भगवान के समक्ष जा सकते हैं गीता का निश्काम भाव अर्थात हमें गीता का में जो कहा गया है कि आप कर्म करो फल की इक्षाना करो उनके दार्शनिक विचार में यह थे